हाई फ्रेंड्स मैं तोनी आपको स्वागत करता हूं अपने चैनल में आज मैं आपको दिखाऊंगा कि आप घर में किस तरह सेट अप कर सकते हैं गोल फिश टब जिस तरह किसे मैंने करा हुआ है चलिए मैं आपको दिखाता हूं कि मैंने किस तरह अपने घर पे गोल फिश ट करने के बाद मैं इसमें एक दिन पुराना वाटर यूज़ कर रहा हूं जो मैंने एक दिन पहले फिल करके रखा था ऐसा मैं इसलिए किया क्योंकि जो हमारे पानी के इसमें क्लोरीन होता है वह डिजॉल्व हो जाएगा और जो भी डिस्ट है वह नीचे बैट जाएगा उससे क्लीन वाटर अपने यूज़ कर सकते हैं अच्छे से फिल करने के बाद इसमें हम एंटी क्लोरीन एच और एंटी बैक्टिरिया एड करेंगे आप एंटी क्लोरीन पांच से छे बून डालिए यह आप अपने टब और पानी के कॉंटिटी के अशाब से डालना इससे क्या हो इसमें वाएट को माने करी जाती है मैडिसन अच्छे तरह से मिक्स होने के बाद इसमें हम ऑक्सीजन एड़ करेंगे गोल्फिश के लिए ऑक्सीजन बहुत इंपॉर्टन होता है क्योंकि गोल्फिश बेन ऑक्सीजन के सर्वाइव नहीं कर पाती इसलिए हम इसमें ऑक्सीजन एड़ करेंगे आप यह ऑक्सीज आपको दिखाता हूं कि मेरे पास किस साइस के गोल्फिश है मेरे पास पांच गोल्फिश अब मैं अपने गोल्फिश को इसमें धीरे-धीरे एड़ करूंगा यह बहुत सेंसिटेव होती है तो आपको बहुत अराम से एड़ करना पड़ेगा अपने टब में या क्यारियो में जहां आप यूज़ करना चाहें इन्हें देखे कुछ इस तरह देखेगा आपको अपना गोल्फिश चप यह आप अपने गार्ण के किसी भी कवर्य में या घर के किसी भी कौने में एर्ड कर सकते हैं बहुत सुन्दर लगेगा अपने गोल्ड फिश टब में आप इसमें वाटर प्लांट्स भी एट कर सकते हैं बहुत सुन्दर लगेगा और चाहे तो आप इसमें लाइट भी उस कर सकते हैं वो देखने में आपको बहुत अच्छा लगेगा मैंने इसे अपने रूम के मेरा यह वीडियो आप सभी को पसंद आया होगा आप सभी को यह useful लगाओगा अगर आपको मेरा यह वीडियो पसंद आया है तो आप मेरे इस चैनल को share कीजिए subscribe कीजिए और like कीजिए और उस bell icon को type कीजिए कि आगे भी मैं आपके लिए ऐसे ही useful व झाल बाई